नमस्कार हमारे साथ हैं महेंदर तिवाजी जोच्छा चार्ज है आई जानते हैं आखिर नई बिद्या पुरानी बिद्या है लेकिन हमारे डिये नहीं है रमल एस्टोलोजी आखिर क्या कुछ है इसमें आई इंचे जाने सब्सक्राइब अपने आप में पुरानी संस्कृति की परिचायक है आप शकुनी का नाम सुना होगा उन्होंनों उन्सके पहले भी रमल जोटिस फालॉप था शिव और पारवति की बीच में वैसे शकुनी जी की नाम से बोलेंगे तो लोगों के धार में तुरंत आजाना द अभी जो प्रचार प्रसाद आचारी अरुंजी के द्वारा हुआ है काफी मोडिव मोडिकेशन की तौर पर इसको लाया गया है कि आपके महतुपूर्ण प्रश्णों कितने दिन में सौल होगी कितने फास्कली उसका क्या करने से फायदा होगा इसार आपको रमल जोटिश के अंदर कर पता चल सकता है खासकर अभी जो निधेर सारी विद्याएं हो गई है तो आम आदमी किस विद्या के बाद जाएगा अपने समस्याओं को समझान लेगा जो तीशी विद्या अपने आप में चौसर्श प्रकार की चंद्रमाओं की कलाओं की जैसी है जैसे बोड निर्दारी दस्तंब से खड़ा होकर वेक्ति अपने अपने स्टडी को आगे बढ़ाता है उसी में एक रमल जोतिश भी है कि वह गणित के आधार पी है गणित ये सुत्रों के आधार परी दिया गया है जोतिश जितना भी गलना है सब आकाशी पिंडो और जोतिश ये कर रही है डेवलाफ कर रही है लोगों को उस तक विद्या पोचारी अपने आप में सुरू परी है मैं नागपूर महरास्टर से सिर्फ विद्या गरंड करने के लिए आया हूं उनके पास तो अपने आप में काफी बड़ी शक्सियत है और वो इतना बड़ा कारी कर रही है जोती शिविद्या को आगे बढ़ाने का कि मैं तो समझता हूं कि आज की युग में रेखाजी जैसे बहुत कम लोग है जो सभी को आगे बढ़ा रहे हैं जी बहुत बहुत धन्नवाद है यह थे मैं तिवार जी बता रहे ते खास कर जिस परकार से वर्क्सों पर किया जा कि यह का फिव लाद आगे के मरें सुआ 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 कमाने नहीं नहीं सक्राइब